हेलो एवरीवन, तो आइए आगे बढ़ते अपने क्लास इलेवेंथ के चैप्टर पे। हमारा चैप्टर चल रहा था chapter four introduction to the Business Organisation. Clear है? तो ये इस चैप्टर का पार्ट सेकंड वीडियो है। तो आज का टॉपिक हमारे पास of forms of private sector organisations. Clear है? तो प्राइवेट सेक्टर के जो है कितने टाइप्स होते हैं वो हम लोग देखना है यहाँ पे, कितने फॉर्म्स होते हैं। तो पहला है सोल प्रोप्राइटरशिप, नेक्स्ट है जॉइंट हिंदू फैमिली फर्म्स या बिजनेस, थर्ड आपके पास पार्टनरशिप, नेक्स्ट है joint stock company and fifth आपके पास कोऑपरेटिव सोसाइटी। क्लियर है? तो इन पांचों को ही हम लोग एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? तो पहला पॉइंट है हमारे पास सोल प्रोप्राइटरशिप। क्लियर है? अच्छा, सोल प्रोप्राइटरशिप का मतलब क्या होता है? सोल मतलब एक, सिंगल। क्लियर है? और प्रोप्राइटरशिप मतलब कि उस पूरे जो भी बिजनेस है उस सिंगल पर्सन का पूरा मालिकाना हक है। The owner is the only the individual of the company and जितना भी कैपिटल लगा हुआ है उसमें उस सिर्फ उस एक आदमी का ही लगा हुआ है और सबसे कॉमन बिजनेस है। क्लियर है? बचपन से ही मतलब ट्रेडिशन से चलता हुआ आ रहा है भाई, किसी ने अगर बिजनेस खोलना है तो भैया एक ही आदमी है, उसके अगर हिम्मत है रिस्क लेने की, क्लियर है, तो उसने अगर कुछ करेज दिखाया अपने अंदर तो भाई साहब उसने जाके अपना पैसा लगाया है, उसने अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया। क्लियर है? एंड फॉर्चुनेटली अगर वो चल गया तो भाई साहब वाह भाई वाह। क्लियर है? तो लोग फिर उसकी दुआएँ देते हैं, उसी का एग्जाम्पल देते हैं कि भाई साहब उसने तो क्या कर दिया, अरे मजा आ गया मतलब, है ना। तो ऐसा करके तो that is a sole proprietorship, मतलब जितना भी पूरा मैनेजमेंट होता है, फाइनेंस होता है और जितनी भी स्ट्रैटेजी बनानी होती है, सब कुछ भाई साहब अकेला बंदा करता है, अकेली जान। क्लियर है? तो that is a sole proprietorship. Clear? Next हमारे पास जॉइंट हिंदू फैमिली फर्म या बिजनेस। क्लियर है? जॉइंट हिंदू, इसका मतलब क्या होता है भैया, अगर उसके ग्रैंड फादर ने लगाया हुआ बिजनेस, उन्होंने वो काम चालू किया था, तो भाई साहब उस ग्रैंड फादर ने लगाया था, फिर उन, उसका बेटा फादर करेगा, फिर सन कर रहा है, फिर ग्रैंड सन करेगा, फिर ऐसे करते करते जो पीढ़ियां होती है वो चलती रहती है। लिखा होता है ना कि भाई साहब and something and something sons, ठीक है। तो समथिंग एंड समथिंग सन्स मतलब क्या होता है कि भाई जो है वही कंपनी अब आगे कौन लेकर के जाएगा, उसके बेटे लेकर के जाएँगे। क्लियर है? आजकल बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं कि समथिंग एंड समथिंग डॉटर्स लिखते हैं कि उनका जो बिजनेस है वो कौन, डॉटर्स लेकर के जाएँगे। क्लियर है? तो वही चीज है कि जो बिजनेस होता है वो एक फैमिली बिजनेस होता है, मतलब फैमिली बिजनेस ही लोग, लोग ज्यादातर करते ही हैं कि भाई साहब दादा ने किया था, फिर पापा कर रहे हैं, फिर मैं करूंगा, फिर मेरे आगे आने वाली जो जनरेशन है वो भी वही बिजनेस करेगी। क्लियर है? So this is the joint Hindu family business. और कोई एक ही बंदा हो, जैसे हम लोग कहते हैं ना करता, भाई साहब करता रहता वही है, हम तो यहाँ पे बच्चे काम कर रहे हैं, आप उन्हीं से पूछो क्या कर रहा है। तो जो मेन जो हेड होता है उस जॉइंट हिंदू फैमिली का, जैसे कहते हैं दादाजी, दादाजी ने किया था, तो दादाजी का भी जो जितना भी डिसीजन रहेगा, जब तक दादाजी हैं तब तक उस बिजनेस की आत्मा जिंदा है। क्लियर है? उस बिजनेस के जितने भी डिसीजन है वो दादाजी ही लेंगे, फिर दादाजी के बाद फिर पिताजी, फिर पिताजी के बाद आप जी।
क्लियर है? तो आप जी लीजिएगा, फिर आपके बाद आपके बच्चे जी। क्लियर है? तो ऐसा करके मतलब सिस्टम चलता रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास पार्टनरशिप। क्लियर है? तो पार्टनरशिप का मतलब क्या होता है? सिंपली जब भी हम लोग कोई काम साथ में मिलकर कर करते हैं तो उसको हम लोग पार्टनरशिप बोलते हैं। क्लियर है? मतलब कोई भी दो या दो से ज्यादा लोग जब भी कोई काम या बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो that is known as the partnership. अच्छा, इसकी कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं कि भाई साहब बैंकिंग सेक्टर में हम लोग सिर्फ टेन पार्टनर्स ही ले सकते हैं, ठीक है, सिर्फ टेन। और बाकी जो ट्वेंटी, ट्वेंटी जो मेंबर्स होते हैं, ट्वेंटी जो पार्टनर्स होते हैं वो आपके अदर बिजनेस में हो सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, यहाँ पे ये चीजें ये भी होती है कि जो पार्टनर्स होते हैं, अगर आपने लोन वगैरह लिया है या कर्जा वगैरह लिया है तो आपके पास वहाँ पे अनलिमिटेड लायबिलिटीज होती हैं। क्लियर है? ये चीज ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे सिंपली होता क्या है कि अगर आपने दो पार्टनर है तो दो पार्टनर मान लो कि एक बैंकरप्ट हो जाता है या मान लो कि वो पैसा नहीं दे पाता है तो उसके हिस्से का भी पैसा आपने देना पड़ेगा। क्लियर है? तो ये नॉर्मल जो कॉमन जो पार्टनरशिप चलती है वो इसी की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। क्लियर है? तो इस चीज का विशेष ध्यान रखें। It is, it is an automatically dissolved on the expiry of the period और on the completion of the specific objects. Clear है? तो या तो पीरियड रहता है ना भैया दस साल तक हम लोगों ने करना है काम या बीस साल तक करना है, या फिर कोई ऑब्जेक्टिव होता है कि भाई साहब हम लोग ये अचीव कर ले फिर उसके बाद हम लोग ये सिस्टम खत्म कर देंगे। तो ये ऐसा करके पार्टनरशिप होता है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास जॉइंट स्टॉक कंपनी। क्लियर है? तो अब यहाँ पे हम लोग कंपनी में आ गए। तो कंपनी का मतलब क्या होता है, जो जितने भी जो मेंबर्स होते हैं वो हमारे कौन, उस कंपनी कौन चलाता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चलाते हैं। क्लियर है? हमें इससे मतलब नहीं कि कंपनी किसने चालू की थी या कंपनी, कंपनी की नींव किसने रखी थी, कम-, किसने कंपनी स्टार्ट की थी। तो सिंपल थिंग इज दैट कि अगर उस कंपनी का ओनर मर भी जाता है या खत्म भी हो जाता है तो वो कंपनी हमेशा हमेशा चलती ही रहती है, is not dependent on the one's life. Reliance का एग्जाम्पल ले सकते हैं आप, टाटा का एग्जाम्पल ले सकते हैं। क्लियर है? तो टाटा का जो फाउंडेशन था वो आपके जे आर डी टाटा ने ही डाला हुआ था। क्लियर है? तो रिलायंस का जो है वो आपके धीरूभाई अंबानी ने ही डाला हुआ था। तो मतलब उनके खत्म होने से ऐसा तो नहीं है ना कि भाई कंपनी बंद हो गई, नहीं, आज भी चल रही है, आगे पचास साल भी चलेगी, आगे सौ साल तक भी चलेगी। उसको इससे मतलब नहीं कि भाई कंपनी के मालिक हैं कि नहीं है, उसको इससे मतलब है कि कंपनी चलनी चाहिए। ठीक है, मैं रहूँ या ना रहूँ ये देश चलना चाहिए। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा इस चीज को। तो यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि it is an incorporated associated of the two और the more persons, it has a distinct legal entity which is separate from the identity of its member. Clear? Therefore, a company enjoys unlimited life. Its continuity is independent of the life of its member, and its management and the control lies in the hands of the board of directors consisting of the elected representative of the members. There are several types of companies which you will learn in the future lessons. Okay? Next point है हमारे पास कोऑपरेटिव सोसाइटी। क्लियर है? तो यहाँ पे सोसाइटी का मतलब क्या होता है भाई, एक ग्रुप ऑफ पीपल। ठीक है, तो हम लोग जब भी कोई मास लेवल पे काम करते हैं तो सिंपल यहाँ पे क्या, यहाँ पे क्या होता है कि उसमें कुछ मेंबर्स होते हैं। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब ये होता है कि जब भी, आ, हम लोग साथ में काम करना या एक दूसरे के लिए या एक दूसरे के साथ काम करना, जैसे मान लीजिए कि फॉर एग्जांपल सौ लोग हैं, ठीक है? तो सौ लोगों ने एक सोसाइटी बना ली है, क्लियर है? तो सौ लोग या सौ फैमिली जब एक कोई सोसाइटी बनाती, जब भी जब भी वो एक कोई ग्रुप फॉर्म करती हैं तो सिंपल होता क्या है कि उन सौ लोगों में मान लो कि कभी मान लो पाँच या दस लोगों को कोई ज़रूरत पड़ी तो वो सौ लोग साथ में मिलके हेल्प करते हैं, क्लियर है? तो अब नेक्स्ट पाँच लोग को ज़रूरत पड़ी या नेक्स्ट बीस लोग को ज़रूरत पड़ी तो वो सारे के सारे मिलकर के साथ में काम करते हैं। तो होता क्या है, सब लोग साथ में काम करते हैं, that is a self help, खुद की ही मदद करना। अब भाई किसी के पास मान लो कि एक करोड़ की हेल्प चाहिए किसी को, कोई एक पर्सन उसको एक करोड़ की हेल्प चाहिए, उसके घर में कोई बीमार पड़ गया है, तो अब यहाँ पे क्या हुआ, अब अगले के पास जब एक करोड़ रुपए नहीं है तो वो क्या करेगा भाई, हर एक उसने सौ सौ लोगों से एक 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 लाख रुपए ले लिया, तो अब उसके पास एक करोड़ रुपए अरेंज हो जाएँगे। तो वही चीजें होती है कि भाई साहब हम लोग साथ में मिलके हेल्प करते हैं, और जब भी जरूरत पड़ती है, चाहे वो फाइनेंशियली हो और चाहे वो किसी भी एस्पेक्ट से हो, ठीक है, तो वो हम लोग हेल्प करते हैं। बहुत बार ऐसा होता है ना कि जितने भी जो लोग होते हैं वो बाकी लोग बाकियों की भी हेल्प कर लेते हैं, या उनका जब जो मोटिव, पहली बात तो ये कि कोऑपरेटिव सोसाइटी में सर्विस मोटिव ही रहता है, कोई प्रॉफिट मोटिव कभी भी नहीं रहता, क्लियर है। तो यहाँ पे ये चीजें होती है कि अगर, जो बाहर के जो लोग हैं उनकी भी लोग हेल्प करते हैं। तो ये लोगों का मतलब सिस्टम ऐसे रहता है कि भाई साहब साथ में मिलके खुद की भी हेल्प करना और साथ ही साथ बाहर वालों की भी हेल्प करना करके, क्लियर है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास a choice of the form of business organisation, clear है। तो अब देखते हैं कि किस टाइप से हमारा जो बिजनेस है वो काम करता है, क्या क्या उसके टाइप्स होते हैं, ये देखते हैं किस टाइप का नेचर भी हो सकता है, क्या साइज है, या आगे जाकर के कैसे हमारा ग्रो करता है, क्लियर है। तो सबसे पहला हमारे पास नेचर ऑफ बिजनेस, क्लियर है। तो नेचर ऑफ बिजनेस मतलब क्या है कि आप बिजनेस में क्या काम कर रहे हो, पेन बना रहे हो, पेंसिल बना रहे हो, शूज बना रहे हो, कोल्ड ड्रिंक बना रहे हो, एसी बना रहे हो, मोबाइल बना रहे हो, चश्मा बना रहे हो, लीड बना रहे हो, क्या बना रहे हो, तो that is the nature of business, clear है। तो अगर आप व्यापार कर भी रहे हैं, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, तो आप किस चीज में परफेक्ट हो, क्लियर है। कुछ लोग होते हैं अपने प्रोडक्ट के लिए परफेक्ट होते हैं, कुछ लोग अपने सर्विसेज के लिए परफेक्ट होते हैं। सर्विसेज विप्रो, टाटा, क्लियर है, टीसीएस नाम सुना होगा, विप्रो, टाटा, इन्फोसिस, आईटी सेक्टर में सर्विसेज देते हैं लोग। तो यहाँ पे यही चीजें हैं कि एक्चुअली में आप किस चीज से परफेक्ट हो, इसमें प्रोफेशनल्स भी आ जाएँगे, डॉक्टर, लॉयर, टीचर्स, ठीक है, एवरी जितने भी जो प्रोफेशन आता है इसमें सारे कुछ आ जाएँगे, आपके इसमें प्रोडक्ट्स आ जाएँगे, आपके इसमें सर्विसेज आ जाएँगे। तो क्योंकि आप कुछ काम कर रहे हो, क्लियर है, तो आपका बिजनेस करने का तरीका क्या है भाई साहब, ठीक है, तो that is known as the nature of business, clear. Next topic हमारे पास size and the area of operations, clear है। अब size and area of operations normal सी बात है। साइज का मतलब क्या होता है, how your company is growing, कैसे कंपनी ग्रो कर रही है, आपकी कंपनी बड़ी है, जायंट है या छोटी है, छोटा पैकेट बड़ा धमाका ना, ठीक है, तो छो, छोटी है। तो जायंट का मतलब क्या होता है कि अगर आपकी कंपनी बहुत ही बड़ी है तो मतलब ये है कि उस कंपनी को चलाने के लिए, उस कंपनी का प्लान सेटअप करने के लिए you are going to need a very good amount of capital which is not possible for the single और द Few partners. Clear है? तो उस बड़ी कंपनी को चलाने के लिए हमें बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत होती है, तो शायद कहिए कि वो जॉइंट कंपनी ही काम कर सकती है। क्लियर है? तो यहाँ पे यही चीज होती है कि अगर हम लोग कोई बड़ा ऑपरेशन कर रहे हैं तो हमें बड़ी बड़ी कंपनी चाहिए, और हम लोग कोई छोटा ऑपरेशन कर रहे हैं तो छोटी कंपनी भी हमारी चल जाएगी। क्लियर है? तो ये चीज। एरिया ऑफ ऑपरेशन क्या होता है कि आप कहाँ पे काम कर रहे हो। ऐसे टोल्ड you कि भैया अगर आपका पास एसी का प्लांट है तो भाई साहब आप एसी ही बना सकते हो, फिर या तो फ्रिज भी बना सकते हो। क्लियर है? तो ऐसा करके तो आप किस जगह पे आप फोकस कर रहे हो। क्लियर है? नॉर्मल सी बात हमें मालूम है यार कि अगर मैं फरारी का ऐड कर रहा हूँ पेपर में, न्यूज़पेपर में, या फरारी का मैं ऐड कर रहा हूँ टेलीविजन में, तो मेरे को मालूम है यार फरारी जो टीवी देख रहा है ना उसकी तो औकात से ही बाहर है, वो ले ही नहीं पाएगा कभी। क्लियर है? क्या कभी आपने अपने जीवन में फरारी या किसी एरोप्लेन का ऐड देखा है या लैम्बोर्गिनी का ऐड देखा है? कहीं पे भी नहीं देखा होगा। It is next to impossible, क्योंकि उनको भी मालूम है कि जो टीवी देख रहे हैं वो मेरी कार नहीं खरीद सकती है, and they also know that जो मेरी कार खरीद सकते हैं वो टीवी देखने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। क्लियर है? एम आई राइट और एम आई राइट? क्लियर है? तो इस चीज को बहुत ध्यान से देखना पड़ता है। जितनी भी जो चीज़ों के ऐड देखते हैं हम लोग न्यूज़पेपर में या किसी भी टेलीविजन पे देखते हैं, हम लोग अपने इंटरनेट पे एड्स वगैरह देखते हैं, तो नॉर्मल सी बात है कि ये आम आदमी के बजट में आ सकती है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास और degree of control desired. Clear है? तो यहाँ पे कंट्रोल डिजायर मतलब क्या होता है, अगर आप कंपनी काम कर रही है अच्छे से, बढ़िया से, मतलब बढ़िया से कंपनी रन कर रही है, तो यहाँ पे आप एक चीज ये समझ रहे होगे कि जो कंपनी का जो कंट्रोल है वो किसके पास है। आपने देखा था ये कंपनी जो है नोकिया, वो भी पहले एक बहुत इतनी बड़ी जायंट कंपनी थी, कुछ कहने को नहीं। तो नॉर्मल सी बात है कि आपके पिताजी ने भी शायद कहिए कि अपने जीवन में जो सबसे पहला फ़ोन होगा ना, वो नोकिया ही यूज़ किया होगा, मोस्टली वहीं पे होता है। क्लियर है? तो वहाँ पे आप कंपनी को जब आप इतना बड़ा बना देते हो तो कंपनी वो इतना बड़ी बन कैसे रही है, उसके पीछे पूरी एक स्ट्रैटेजी होती है, एक पूरा एक मैनेजमेंट होता है। क्लियर है? एक सीईओ का बहुत बड़ा हाथ होता है। तो that means कि भाई वो कंपनी अगर इतनी बड़ी बन रही है तो नॉर्मल सी बात है कि उसका सीईओ ने कुछ ना कुछ घुट्टी जरूर पी होगी, बिना वो अपना मतलब घुट्टी पिए तो काम कर ही नहीं सकता। क्लियर है? तो वही चीजें होती है कि उसके पास दिमाग होगा। क्लियर है कि how he और she is going to run the company, वो क्या कंट्रोल अपने ऊपर लेना चाह रहा है या सीईओ के ऊपर भेज रहा है। क्लियर है? सीईओ और जो कंपनी का ओनर, वो दोनों ही अलग अलग पर्सन होते हैं। क्लियर है? सीईओ जो होता है वो कंपनी का सॉरी जो ओनर जो होता है वो कंपनी का मालिक होता है। जैसे एक कार के अगर हम लोग एग्जाम्पल लें, जो कार का जो मालिक है वो कौन है, वो ओनर है। क्लियर है? लेकिन जो उस कंपनी को जो चला रहा है, जो सीईओ, वो उस कार का ड्राइवर है। क्लियर है? मालिक पीछे बैठा है और सीईओ ड्राइविंग सीट पे बैठा हुआ है। तो अगर सीईओ कार चला रहा है ना, तो एक्सीडेंट का रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, वो सीईओ होगा। क्लियर है? मालिक तो होगा नहीं। क्लियर है? लेकिन अगर जो कार चला रहा है, जो सीईओ है, अगर वो बहुत अच्छे से कार चला रहा है और अगर वो कंपनी को बहुत ही ऊंचाइयों तक लेकर के जाएगा ना, तो that plays a very crucial role of the CEO itself.
क्लियर है? तो वहाँ पे जो होता है वो सीईओ काम कर रहा है, ठीक है, ओनर काम नहीं कर रहा है। क्लियर है? तो that should be specified that the who is going to control and how the company is going to be controlled. कैसे कंट्रोल कंट्रोल होगा और किस तरीके से आप उसको करोगे। आप क्यों ना आप हर एक एम्प्लॉयज को ऐसा सोचने का मौका दो कि नहीं ये कंपनी मेरी ही नहीं है, हर एक की उतनी ही कंपनी जितनी एक ओनर की कंपनी है। क्लियर? नेक्स्ट हमारे पास अमाउंट ऑफ कैपिटल रिक्वायर्ड। तो नॉर्मल सी बात है कि अमाउंट हमारे पास कितना रिक्वायर्ड होगा, जितनी बड़ी कंपनी होगी, जायंट कंपनी होगी, उसको उतना ही ज्यादा पैसा चाहिए होगा, जितनी छोटी कंपनी होगी उसको उतना ही कम पैसा चाहिए होगा। नॉर्मल सी बात यह है कि हर एक जो बड़ी बड़ी जो जायंट्स कंपनी भी होती है ना, तो वो भी एक छोटी छोटी कंपनी से वो जुड़ी हुई होती है, वो साथ काम करती है, वो हर एक कोई साथ में आकर के मिलता है। बड़ी बड़ी कंपनी कार बना रही है, बड़ी बड़ी कंपनी रॉकेट्स बना रही है, प्लेन बना रही है, तो क्या छोटी कंपनी उसके पेंच तो बना ही सकती है, स्क्रू तो बना सकती है ना, क्यों नहीं बना सकती? नॉर्मल सी बातें बना पाएगी। क्लियर है? तो वहाँ से होता क्या है, ये लोग कुछ चीज़ें बहुत सी चीज़ें आउटसोर्स कर देते हैं, तो जो भी चीज़ वो आउटसोर्स करते हैं वो छोटी कंपनी बनाते हैं, उनसे छोटी कंपनी बनाते हैं। क्लियर है? तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। तो कैपिटल यहाँ पे हमारे पास बहुत फिक्स अमाउंट में होता है, तो या तो आप बड़ी कंपनीज में लगाइए या फिर आप छोटी कंपनीज में लगाइए। क्लियर है? तो आपको अपना लेवल मालूम होना चाहिए कि आप क्या चीज़ कर सकते हैं, आप क्या चीज़ करने में सामर्थ्य हो। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास और degree of risk involve. Clear है? तो हर एक चीज़ में भैया रिस्क तो होता ही है। अगर आपने लाइफ में रिस्क नहीं लिया ना तो आपने कुछ भी नहीं किया। मतलब एक जो कहते हैं ना कि एक एडवेंचर होता है, ठीक है, तो that adventure is always equivalent to the risk. You can take the very good example of the Elon Musk, highly motivated, self motivated. अगर उसने जब पेपल बनाया था तो उसको वो बेच करके जितना भी उसको पैसा मिला था, मिलियंस ऑफ डॉलर्स मिले थे, वो चाहता तो वो पूरी जिंदगी उन डॉलर से ऐश और आराम की जिंदगी ले सकता था, लेकिन नहीं, उसने रिस्क लिया और नाउ इज द हिस्ट्री, इतिहास क्रिएट करके रख दिया भाई साहब उस अगले ने, और मतलब ही is currently the world's richest personality. Clear है? तो आपको रिस्क लेना आना चाहिए, चाहे आप किसी भी सेक्टर में हो, चाहे आप एजुकेशन सेक्टर में हो, चाहे आप आईटी सेक्टर में हो, आप किसी भी सेक्टर में हो। क्लियर है? If you are just taking the risk then believe me that you are going to do something new. अगर आप रिस्क नहीं ले रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि, इसका मतलब ये है कि आपने कभी कुछ नया करने की कोशिश की ही नहीं। क्लियर है? ध्यान रखिएगा इस बात को। नेक्स्ट आता है हम लोग डिवीजन ऑफ सरप्लस। तो डिवीजन ऑफ सरप्लस का मतलब क्या होता है, जैसे कि हम लोग बात कर चुके हैं ना कि भाई साहब अगर सोल प्रोप्राइटरशिप में अगर एक का ही पैसा लगा होता है तो सारा रिस्क वही ले रहा होता है। क्लियर है? तो आपको ये चीज देखनी होती है कि अगर आप रिस्क ले रहे हो, और इलॉन मस्क की हम लोग बात करें, अगर उसने रिस्क लिया तो नॉर्मल सी बात है कि ऐसा नहीं कि उसने एक बार में ही सारी कुछ मतलब अचीवमेंट गेन कर ली, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उसने रिस्क लिया और बहुत बार वो फेल हुआ अपनी लाइफ में, और बहुत मिलियन ऑफ डॉलर्स उसने, बिलियंस ऑफ डॉलर इनफैक्ट उसने बहुत लॉस किया। तो लॉस करने के बाद जब उसका जो प्रॉफिट है ना भाई साहब, आज जिस कंपनी या जिस कंपनी के शेयर में वो अगला हाथ रख देना, उसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ढंग से आती है और उस शेयर की वैल्यू बहुत आसमान अपने आप ही छू जाती है। क्लियर है? तो इस चीज का ध्यान रखें कि जो सक्सेसफुल जो पर्सन होते हैं they always ready to take the risk, और जो सरप्लस जो प्रॉफिट होता है ना वो कभी भी खुद के लिए नहीं रखते हैं, वो हमेशा उस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं and they want that their company should grow. Topic हमारे पास और ड्यूरेशन ऑफ द बिजनेस, ठीक है। अब उस बिजनेस हम लोग कितने टाइम तक का करना चाहते हैं, पाँच साल, दस साल, बीस साल, पच्चीस साल, पचास साल, या जब तक मैं जिंदा रहूँगा तब तक चलेगा भाई साहब, उसके बाद बंद हो जाए, मुझे उससे घंटा फर्क नहीं पड़ता। नहीं, ऐसा नहीं होता है। क्लियर है? तो यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है कि मैं रहूँ या ना रहूँ ये देश चलना चाहिए, तो मैं रहूँ या ना रहूँ ये बिजनेस जरूर चलना चाहिए। बिकॉज वो जो बिजनेस होता है ना, आपने बहुत मेहनत के साथ, मतलब आप तो काम कर ही रहे हो उस बिजनेस के साथ, और साथ ही साथ जो आपने लाखों या हजारों लोगों को जो रोजगार दिया हुआ है, जो आपने एम्प्लॉयमेंट दिया हुआ है, that is the very big thing. आपसे जुड़े हुए, मतलब आपके, आपसे लाखों लोग जुड़े हुए हैं, क्या आप उन लाखों लोगों के रोजगार छीन लोगे? नहीं ना, ठीक है। तो यहाँ पे जो बिजनेस होता है, कभी भी इंसान ये नहीं सोचता कि मेरे बाद ये बिजनेस खत्म हो जाए, नहीं, वो हमेशा ये सोचता है कि ये लॉन्ग रन में चलता रहे बिजनेस, ठीक है। टाटा का एग्जाम्पल अभी हमने आपको दिया ही था, तो इसलिए क्लियर है। स्पेसएक्स आप ले सकते हो, या इलॉन मस्क की जितनी भी कंपनीज है, या जितने भी जो बिजनेस टाइकून्स है, जितने भी बिजनेस मैग्नेट्स हैं, आप उनके कंपनी, कंपनीज ले लीजिए, तो वो कंपनीज क्या होती हैं, वो रहेंगे या नहीं रहेंगे उनके ओनर, लेकिन वो कंपनी हमेशा चलती रहेगी, because, because they are just contributing the society with their products and their services. Clear? Next हमारे पास government regulation and the control. Clear है? तो नॉर्मल सी बात है कि जितने भी जो प्राइवेट कंपनीज वगैरह होती है तो उसमें गवर्नमेंट का रोल बिल्कुल भी जीरो होता है। क्लियर है? तो वहाँ पे जीरो रहेगा, तो इस वजह से हमारे जितने भी जो पब्लिक, जो प्राइवेट सेक्टर होते हैं वो इतने बढ़िया से ग्रो कर पाते हैं and they are just doing very efficient work and the perfect work. Clear है? तो वहाँ पे गलती की गुंजाइश नहीं होती है। क्लियर है? तो यही चीजें होती हैं कि जितना भी कम गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस रहेगा किसी भी प्राइवेट सेक्टर में, तो प्राइवेट सेक्टर उतना ही ग्रो करेगा। क्लियर? नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ ऑपरेशंस। क्लियर है? तो यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब क्या होता है कि भाई साहब आप अपने ऑपरेशंस को, अपने डिसीजन को लेने के लिए कितने फ्लेक्सिबल हैं। क्या आपकी कंपनी में ऐसी वैल्यू है कि आप कुछ अपना सजेशन रख रख पाए, या आपकी कंपनी में ऐसी कोई वैल्यू है कि आपने जो सजेशन दिया हुआ है, क्या कंपनी का मैनेजमेंट उसमें क्या थोड़ा सा भी इनिशिएटिव लेता है कि नहीं लेता है? तो that totally depends upon the flexibility. Clear है? कंपनी के डिसीजन कौन ले रहा है? अगर कंपनी के डिसीजन फ्लेक्सिबल ना होते ना, तो भाई साहब जो तो गूगल सिर्फ गूगल सर्च इंजन बन के ही रह जाता, गूगल मैप ना आता, गूगल न्यूज ना आता, गूगल फोटोज ना आता, गूगल का बाकी एक्स वाई जेड कुछ भी ना आता, गूगल फोटोज भी नहीं आती, कुछ भी नहीं आता, तो सिर्फ और सिर्फ वो एक सर्च इंजन बन के ही रह जाता।
क्लियर है? तो एक फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आप कंपनी जो जो चला रहा है वो एक्चुअली वो पर्सन कैसा है, इन पर्सन कैसा है, पर्सनल में पर्सन पर्सन कैसा है और वो प्रोफेशनल पर्सन कैसा है। क्लियर है? तो ये चीज हम लोग को फिगर आउट करनी पड़ती है कि जितना हमारा इजी फ्लेक्सिबल और जितना यूजर फ्रेंडली डिसीजन मेकर होगा वहां पे कंपनी के अंदर, हम लोग हमारी कंपनी तो ग्रो कर ही करेंगे, एज वेल एज वहां के एम्प्लॉयज भी ग्रो करेंगे। They will learn something new, they will experience something new, and they always want that the leader is not who orders, the leader is who always show them the sample and and he or she want that कि uh, employees should follow him or her. Clear है? लीडर वो नहीं होता जो सिर्फ ऑर्डर दे, लीडर वो होता है जो पहले खुद करके दिखाए और फिर अपने लोगों से ये उम्मीद करे कि लोग अब ऐसा ही करेंगे या इसके और अच्छी तरीके से करेंगे। क्लियर है? लीडर हमेशा बोलता नहीं है, लीडर वो सामने से सजेशंस भी लेता है कि आप बता दो शर्मा जी, आप बता दो गुप्ता जी, तिवारी जी आप बता दो, श्रीवास्तव जी आप बता दो। तो वो सबसे जो इम्प्रूवमेंट जो होते हैं वो इसी इन, इन, इन्हीं सब चीज़ों से आते हैं। क्लियर है कि अपने एम्प्लॉयज़ की भी आप वैल्यू करिए। क्लियर है? तो I hope को आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा अच्छे से। That is the introduction to the business organisation. और नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से वीडियो देख लो। क्लियर है? और बस आगे आज तक आज यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and thank you very much.